नमस्कार, Amar sir YouTube channel पर आप सबों का स्वागत है। हर व्यक्ति के जीवन में कोई न कोई सुपर हीरो होता है। One of the super hero मेरे लाइफ में भी b r Ambedkar हैं। आपने सही पूछा था कि आप बताइए सर कि रियल लाइफ में सुपर हीरो कौन है। मैं मानता हूं कि आज जब मैं चर्चा करूंगा अंबेडकर जी के बारे में तो आप सबों के भी one of the super hero Ambedkar ji अवश्य होंगे। सारे भारतीय और पूरी दुनिया के लोग जानते हैं अंबेडकर जी को, लेकिन रियल में उनको जान जाइए तो आपका सिर, आपका सीना फक्र से ऊंचा उठ जाए। सुपर हीरो कौन होता है? जो पढ़ा लिखा विद्वान हो। अंबेडकर से ज्यादा पढ़ा लिखा व्यक्ति ढूंढना मुश्किल है। सुपर हीरो कौन होता है? जो कठिनाइयों का सामना करते हुए कभी न घबराए। अंबेडकर ने जिन कठिनाइयों का सामना किया, जिस तरह से किया, यह सुपर हीरो से कम नहीं है। सुपर हीरो कौन होता है? जिसका जीवन सक्रियताओं से भरा हुआ रहे। 65 साल के अपने जीवन में अंतिम 30 साल तो उन्होंने राजनीति में दे दिए। जिस तरह से विभिन्न क्षेत्रों में उनका योगदान रहा, really he is super hero. किसी भी व्यक्ति के विकास में उसके परिवार का और पारिवारिक बैकग्राउंड का बड़ा महत्व होता है। आंबेडकर जी के पिता और उनके पूर्वज लंबे समय से अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी में काम करते रहे। उनके पिता अंग्रेजी सेना में सूबेदार के पद तक पहुंचे। वे मराठी और अंग्रेजी के अच्छे जानकार थे। उनका परिवार कबीर पंथ को मानने वाला था। ऐसा बैकग्राउंड मिला अंबेडकर जी को, और ये उनके विकास इस महान स्थिति तक पहुंचने में बड़ा योगदान रखता है। आंबेडकर जी का संक्षिप्त अगर हम उल्लेख की बात करें कि हम क्यों उन्हें महान मानते हैं, वो भारत के पहले विधि और न्याय मंत्री थे। संसद में 2 बार उच्च सदन में चुने गए। भारतीय संविधान के निर्माता कहे जाते हैं। संसद की जो प्रारूप समिति बनी उसके अध्यक्ष थे। भारतीय संविधान को उसको बनाने में कई लोगों का योगदान रहा। सबसे प्रमुख योगदान अंबेडकर जी का रहा।
1990 में उन्हें भारत के सर्वोच्च सम्मान भारत रत्न से सम्मानित किया गया। लेकिन अंबेडकर जी के बारे में जब आप जानेंगे, और इसीलिए आप उनको सुपर हीरो भी कहेंगे, तो उन्होंने शिक्षा के क्षेत्र में जबरदस्त काम किया। आप मुझे बताइए, आंबेडकर जी बहुमुखी प्रतिभा के धनी थे। अर्थशास्त्र में दो दो बार उनको पीएचडी मिली। साइंस से उन्होंने एमएससी किया, बैरिस्ट्री भी पास की, वकील भी बने, राजनीतिज्ञ भी बने, राजनीति विज्ञान के नेता भी बने, अर्थशास्त्र के बहुत बड़े विद्वान बने, बैरिस्टर बने। चार चार बार उन्हें पीएचडी की उपाधि दी गई। उनके जितना पढ़ा लिखा व्यक्ति तो ढूंढने से नहीं मिलेगा विभिन्न क्षेत्रों में, वो भी तब जब उनकी जो जाति थी, महार जाति, उसे अछूत कहा जाता था और उसके कारण छुआछूत का उनको बहुत सामना करना पड़ा अपने जीवन में। उन्होंने नजदीक से देखा और छुआछूत की बीमारी के खिलाफ भारत में यद्यपि अगर अंबेडकर जी को छोड़ दें तो एक ही नाम होता है, महात्मा गांधी, जिन्होंने इस प्रथा के खिलाफ लड़ाई लड़ी। लेकिन अंबेडकर जी सहमत नहीं थे, उसे अपर्याप्त मानते थे और इसके लिए लंबा संघर्ष उन्होंने चलाया। उन्होंने हिंदू धर्म की कुरीतियों का विरोध किया, इस्लाम की कुरीतियों का विरोध किया, कहा इन सारे धर्मों में सुधार की जरूरत है। लेकिन ये महान व्यक्तित्व वाले व्यक्ति भी थे। gandhiji और congress का विरोध इन्होंने किया, लेकिन राष्ट्रीय आंदोलन में लगातार जुड़े रहे। आप जानते हैं, अछूतों का, अनुसूचित जाति के लोगों का, उनके साथ जो भेदभाव होता रहा, उससे मुक्ति के लिए उन्हें अलग आरक्षण व्यवस्था दी जानी चाहिए। अंग्रेजों से उन्होंने मांग की। अंग्रेजों के लिए अच्छा लगा कि भारतीय समाज को तोड़ने का बढ़िया मौका है, उन्होंने इसको स्वीकार कर लिया और कम्युनल अवार्ड की घोषणा कर दी। 78 सीट्स आरक्षित किए गए, जिसमें दलित सिर्फ दलित को वोट देंगे। gandhiji ने इसे सही नहीं माना, उन्होंने इसे मना करने का प्रयास किया। जब देखा कोई उपाय नहीं है तो उन्होंने आमरण अनशन शुरू कर दिया पूना के यरवदा जेल में। उस समय gandhiji थे। 1932 में सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान उनको गिरफ्तार किया गया था।
अब अंबेडकर जी गांधी जी के स्टैंड से सहमत नहीं थे, उनके इस आमरण अनशन को सही नहीं मानते थे, लेकिन राष्ट्रीय आंदोलन का बहुत बड़ा नेता जरूर मानते थे। जब आमरण अनशन जीवन पर संकट आया तो अंततः आंबेडकर जी को जाना पड़ा और उन्होंने गांधी जी के साथ पैक्ट किया, जिसको पूना पैक्ट के नाम से जाना जाता है। आंबेडकर की महानता को दिखाता है। आज का कोई भी दलित का नेता ये हैसियत नहीं रखता जो आंबेडकर जी ने दिखाया था। गांधी जी के जीवन को उन्होंने देश के लिए सर्वोपरि माना, देश की आजादी के लिए सर्वोपरि माना। वैचारिक विभिन्नता होने के बावजूद उन्होंने पूना पैक्ट किया। लेकिन ये पूना पैक्ट क्या था? गांधी जी ने जो खुद चाहते थे कि दलितों का उद्धार हो, 78 के बजाय 148 सीटें आरक्षित करवाई, लगभग डबल कर दिया। लेकिन कहा कि इन सीटों पर सिर्फ दलित खड़े होंगे, कोई और नहीं, लेकिन वोट सारे लोग देंगे। ये गांधी जी की बहुत बड़ी बात थी, क्योंकि मुस्लिम सीटों पर मुसलमानों को सिर्फ मुस्लिम वोट देंगे, इसी पद्धति ने पाकिस्तान बनवाया था। अगर दलितों को सिर्फ दलित वोट देंगे तो वो सिर्फ दलित के बारे में सोचेगा और समाज में एक रूपता नहीं रह जाएगी। गांधी जी ने इसको स्वीकार किया था और इसीलिए आज की जो आरक्षण व्यवस्था है वो पूना पैक्ट का नतीजा है, जिसमें ये सीटें दलितों के लिए आरक्षित हैं, खड़े सिर्फ दलित हो सकते हैं, वोट सारे लोग दे सकते हैं। ये व्यवस्था गांधी और अंबेडकर के उस पूना पैक्ट का नतीजा है, उसके कारण अस्तित्व में आई। आंबेडकर जी ने जीवन पर्यंत सामाजिक सद्भाव के लिए, देश की आजादी के लिए और अछूतों के, दलितों के उद्धार के लिए काम किया। लेकिन जब उन्होंने देखा कि ये परिवर्तन नहीं आ रहा है, तो जीवन के अंतिम दिनों में उन्होंने राजनीतिक दल तो बनाया ही था, रिपब्लिकन पार्टी तो बनाई ही थी, हालांकि तुरंत बाद उनका डेथ भी हो गया। उन्होंने हिंदू धर्म को छोड़ करके बौद्ध धर्म भी ज्वाइन कर लिया। लेकिन अंबेडकर के इस पूरे अभियान का नतीजा ये हुआ कि हिंदू धर्म में भी प्रभाव पड़ा, छुआछूत की भावना कमजोर हुई और धीरे धीरे ये लगभग खत्म हो गई। आज की तारीख में हम ये नहीं मानते कि कोई उस तरह से बड़े पैमाने पर कहीं छुआछूत है, तो इसके पीछे अगर योगदान है तो आंबेडकर का है। बोलिए, ये आंबेडकर जी एक महान नेता रहे कि नहीं, समाज सुधारक रहे कि नहीं, one of the super hero माने जाएंगे कि नहीं। इसीलिए इनका जन्म दिवस 14 अप्रैल जो आज है, आंबेडकर जयंती के रूप में मनाया जाता है। इनके इसी योगदान के कारण 6 दिसंबर 1956 को जब इनका डेथ हुआ, मृत्यु हुई, तो 6 दिसंबर को महापरिनिर्वाण दिवस मनाया जाता है। इन्हीं को श्रद्धा दी जाती है। 1900 में 7 नवंबर के दिन इन्होंने इंग्लिश स्कूल में एडमिशन लिया था, जो उस समय उस जाति के लिए बड़ी बात थी। इसको महाराष्ट्र में विद्यार्थी दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। Okay, all the best, bye.